गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो बेटे आज की क्लास शुरू कर रहे हैं। देखो लास्ट क्लास में हमने क्या था, क्या था, हमने डिफ्यूज़न ऑफ गैस के बारे में पढ़ा था। आज हमें क्या पढ़ना है, हमें थर्मल कंडक्शन इन गैसेस पढ़ना है, या फिर इसे बोलते हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ एनर्जी। ठीक है, हम ट्रांसपोर्ट फिनोमिना पढ़ रहे थे, वहाँ पर हमें तीन ट्रांसपोर्ट फिनोमिना पढ़ने थे। फर्स्ट ट्रांसपोर्ट ऑफ मोमेंटम, जिसे हम बोलते हैं विस्कोसिटी, ठीक है। नेक्स्ट जो ट्रांसपोर्ट ऑफ मास हो रहा था, यानी कि हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन पर जब पार्टिकल मूव करते हैं और दे कैरी मास, देन हम किसको पढ़ते हैं, वो डिफ्यूज़न ऑफ अ गैस। और जब हम पढ़ते हैं transport of energy, higher temperature to lower temperature जब पार्टिकल्स मूव करते हैं तो उस टाइम पे हम पढ़ते हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ एनर्जी या फिर transport of thermal conduction of a gas. ठीक है, किसी भी फॉर्म में क्वेश्चन आ सकता है तो आपको ये ध्यान रखना है। ठीक है, अब यहाँ पर देखो बेसिक बातें तो तुम्हें अभी तक पता ही चल चुकी होंगी कि क्या क्या है हमारे पास। जो भी हम पार्टिकल्स लेके चल रहे हैं, हम ये मान के चल रहे हैं कि वो पार्टिकल्स पैरेलल लेयर्स में मूव कर रहे हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे मान के चलेंगे ए बी जो लेयर है उसका टेम्परेचर टी है, इससे अबव जो लेयर है उसका टेम्परेचर इससे कुछ ज़्यादा है, इससे लोअर जो लेयर है उसका टेम्परेचर इससे कुछ कम है। ठीक है, तो यही सारी बातें यहाँ पे मैंने लिखी हुई हैं। क्या है, a gas may be assumed to be consist of a large number of parallel layers which may be at different temperatures. हर एक लेयर किस पे है, at a different temperatures. In such a case the gas molecules will carry kinetic energy. ऐसे केस में जो गैस है उसके पास क्या है, पार्टिकल मूव करेंगे। देखो टेम्परेचर ज़्यादा कराऊंगी तो मैं ज़्यादा मूव करेंगे, कम टेम्परेचर रखूंगी तो कम मूव करेंगे। यानी कि जितना ज़्यादा टेम्परेचर मैं बढ़ाती जाऊंगी उतनी ज़्यादा वो काइनेटिक एनर्जी उनके पास आती जाएगी, क्योंकि पार्टिकल के पास मोशन ज़्यादा आएगा, मोशन आएगा तो काइनेटिक एनर्जी आएगी। ठीक है, from region of the higher temperature to the region of the lower temperature so as to bring about thermal equilibrium. यानी कि हमें थर्मल इक्विलिब्रियम लाने से, यहाँ पे ज़्यादा टेम्परेचर यहाँ पे कम, हमें टी टेम्परेचर पर लाना है। थर्मल इक्विलिब्रियम तो तभी होगा जब सारे पार्टिकल्स का जो टेम्परेचर है वो सेम हो जाए। ठीक है, thermal equilibrium state, this phenomena is known as the thermal conduction. इस फिनोमिना को ही हम क्या बोलेंगे, थर्मल कंडक्शन, ये वाला। ठीक है, if we consider two layer, अगर हम दो लेयर को कंसीडर करके चलें, layer separated by a normal distance having the temperature T and T. मान लो देखो भाई ये है अपने पास दो लेयर, ठीक है, एक का टेम्परेचर मैंने मान लिया टी, एक का मैंने मान लिया टी प्लस डी टी। इतनी बात क्लियर है। If we consider two parallel gas layers, दो पैरेलल गैस लेयर्स ले ली, separated by a normal distance and मान लिया उनके बीच में कुछ भी नॉर्मल डिस्टेंस है, ये मान लिया उनके बीच में जो डिस्टेंस है वो है डी वाई, ठीक है, डी वाई उनके बीच में डिस्टेंस है, having the temperature T and T plus D T, then amount of heat energy flowing through, तो अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी कितना जाएगा, जितना हमारे पास इतने एरिया में से क्रॉस करेगा वही तो जाएगा, ठीक है। तो मान लिया अपने पास क्या बच गया, आ, ये है कितने एरिया में से ये पार्टिकल मूव कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमें टेम्परेचर ग्रेडियंट निकालना होगा। टेम्परेचर ग्रेडियंट, टेम्परेचर ग्रेडियंट क्या होगा भाई, एक तो हमारे पास क्या है T plus D T minus का टी, ठीक है, कितना हमारे पास ये टेम्परेचर डिवाइडेड बाय कितने डिस्टेंस में डी वाई, ठीक है। तो ये टेम्परेचर ग्रेडियंट हमारे पास क्या आ गया, D T by D Y, ठीक है। अब देखो हर पार्टिकल की अपनी कुछ एनर्जी होगी, कितने एरिया में क्रॉस कर रहे हैं वो उस पर डिपेंड करेंगे, यानी कि E is directly proportional to A into में डी टी बाई में D Y, D T by में D Y is the temperature gradient, ठीक है। अब इस प्रोपोर्शनलिटी को हटाने के लिए हमें कोई कांस्टेंट चाहिए होगा, ठीक है। वो कांस्टेंट मैंने मान लिया है K is equal to K A D A by D T. अगर हम यहाँ पे यूनिट एरिया वेक्टर लेके चलूँ, अगर मैं एरिया की वैल्यू वन ले लूँ तो मेरे पास क्या होगा, E is equal to, E is equal to K D T by में D Y, where K is the, वो अपने पास क्या है, coefficient of the thermal, sorry बेटा दिखाई ही नहीं दिया, के क्या हमारे पास Thermal conductivity, ठीक है। यही हमारे पास एक लेयर का टेम्परेचर टी है, एक का हमारे पास टी प्लस डी टी है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस डी वाई है और दोनों का एरिया है ए, ठीक है। तो अपने पास जो एनर्जी होगी वो ये आ जाएगी, ठीक है। Where A is the area of cross section of each layer, K is the coefficient of the thermal conductivity of gas, ठीक है। तो D T by D Y is the temperature gradient, वो आपको पता चल गया कैसे निकाला है टेम्परेचर ग्रेडियंट, या फिर कंसंट्रेशन भी बोल सकते हो। ये टेम्परेचर ग्रेडियंट हमने कैसे निकाला है, कंसंट्रेशन ऑफ टेम्परेचर, कंसंट्रेशन या फिर थर्मल कंडक्शन ऑफ वो अपने पास टेम्परेचर ग्रेडियंट, ठीक है। तो वो क्या होगा, T plus D T minus का टी डिवाइडेड बाय में डी वाई, टी से टी कैंसिल, कितना हो गया डी टी बाय में D Y, this is temperature gradient, ठीक है। तो now consider a gas at rest in the form of a layer parallel to O X, ठीक है। जब हमारे पास ये सारा सिस्टम रेस्ट पे होगा तो एक हमारे पास लेयर आ रही है, उस टाइम उसका टेम्परेचर था टी, जो कि इस ओ एक्स, ये है ओ एक्स से डिस्टेंस उसका है वाई, ठीक है। तो ये ए बी लेयर है। Let A B be the layer at a normal distance Y, इनके बीच का डिस्टेंस कितना है भाई वाई, ठीक है। Let T temperature of the gas molecules in the layer AB, consider two layers CD and EF above the above and below AB at a distance lambda equal to mean free path of the gas molecules. Mean free path के बारे में भी हम बहुत सारी बातें करके आए हैं, ठीक है। Now temperature of the gas in the layer CD। अब देखो हमारी ये हम मान के चले जब हमारा सिस्टम रेस्ट में था, ठीक है, और टी टेम्परेचर था उस टाइम पे, तो हमारे पास जो लेयर थी वो है ए बी। अब इसके अबव एक लेयर है सी डी, इसके बिलो एक लेयर है ई एफ। ये इसके अबव जो लेयर है उसका टेम्परेचर इससे कुछ ज़्यादा होगा, इसके बिलो जो लेयर है उसका टेम्परेचर कुछ कम होगा, ठीक है। इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस कवर हुआ वो है लैम्डा, जिसे हम बोलते हैं मीन फ्री पाथ। पार्टिकल एक लेयर से दूसरी लेयर में जाते हैं तो उस टाइम जो पाथ ट्रेवल करते हैं उसे बोलते हैं मीन फ्री पाथ। उसे फ्री पाथ क्यों बोलते हैं? क्योंकि एक पार्टिकल से दूसरी पार्टिकल को कोलाइड करते टाइम उससे कोई डिस्टर्बेंस नहीं होती, वो फ्री है, free to collide other particles, ठीक है। तो वो जो पाथ ट्रेवल करेगा उसे बोलते हैं मीन फ्री पाथ, ठीक है। ये मीन फ्री पाथ के बारे में बहुत डिटेल में बात करके आए हूँ, अगर आपको नहीं समझ आ रहा कि मीन फ्री पाथ क्या होता है तो बेटा एक बार आप वो वीडियो देख लीजिए, ठीक है, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, temperature of a gas molecules in the layer C D. देखो सी डी में क्या है, ए बी से ज़्यादा टेम्परेचर हो गया, यानी कि T plus lambda D T by D Y. Temperature of a gas molecules in E F, E F में इससे कम होगा, T minus D, T minus lambda D T by में डी वाई, ठीक है। इतनी बात क्लियर हुई। अब अपने पास है according to postulates of kinetic theory of gases, gas molecules move in all the possible direction. हमें पता है कि सारे पार्टिकल्स फ्री हैं किसी भी डायरेक्शन में मूव करने के लिए, हर एक डायरेक्शन में, ठीक है। If N be the number of gas molecules per unit volume, मान लो एन मॉलिक्यूल्स है we volume में ट्रेवल कर रहे हैं तो small N is the number of molecules per unit volume. देखो भाई फिजिक्स के बच्चे हो, अब तक तो पता चल जाना चाहिए स्मॉल एन हम यहाँ पे मोस्टली फिजिक्स में इसीलिए लेते हैं number of molecules per unit volume, ठीक है। Number of gas molecules moving along N by three Y axis. देखो तीन डायरेक्शंस है, एन मॉलिक्यूल्स है, एन एन क्या है by number of molecules per unit volume, जिसे हम स्मॉल एन लेके चल रहे हैं, तीन हमारे पास डायरेक्शंस है, तो टोटल जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स मूव करेंगे वो N by three, N by three, N by three करेंगे। अब वाई एक्सिस में हमने मान के चलिया N by three, X axis में N by three, Y axis में N by three, Z axis में एन बाई थ्री, ठीक है। अब वाई एक्सिस अकेली तो है नहीं, वाई पॉजिटिव भी है, वाई नेगेटिव भी है, तो एन बाई थ्री में से आधे पॉजिटिव में जा रहे हैं, आधे नेगेटिव में जा रहे हैं, तो पॉजिटिव में जा रहे हैं तो एन बाई सिक्स, नेगेटिव में जा रहे हैं वो भी एन बाई सिक्स, ठीक है। Out of there N by six are moving downward and N by six are moving upward direction, ठीक है। Let C bar be the average speed of the gas. Her particle जब ये मैं बोल रही हूँ जा रहे हैं जा रहे हैं एक लेयर से दूसरी लेयर में, तो मतलब ऐसे ही उड़ के थोड़ी ना जा रहे हैं, उनके पास कुछ अपनी स्पीड है तब जा रहे हैं वो, ठीक है। तो वो जो स्पीड है, हर एक पार्टिकल की अपनी स्पीड है, मैंने क्या है उनकी एवरेज स्पीड ले ली। तो number of molecules crossing the layer A B downward per unit area per unit time. देखो भाई मैं अब इसको एक्सप्लेन नहीं करूंगी, ये per unit area per unit time क्यों आया। लास्ट क्लासेस में मैं दोनों वीडियोस में ट्रांसपोर्ट ऑफ विस्कोसिटी में, ट्रांसपोर्ट ऑफ मास में भी, यानी कि डिफ्यूजन वाले में भी, दोनों में इसको एक्सप्लेन करके आई हूँ कि ये per unit area per unit time मैंने N by six into C bar क्यों लिया है, ठीक है। Total thermal energy carried by all the molecules crossing the layer A B downward, यानी कि यहाँ से सी डी से जो पार्टिकल आएंगे वो डाउनवर्ड, ए ई एफ से जो पार्टिकल जाएंगे वो अपवर्ड मूव करेंगे, ठीक है। Total thermal energy carried by all the molecules crossing the layer A B downward per unit area A per unit time is equal to M हमारे पास N by six into C bar. यहाँ पे सी वी क्या है, स्पेसिफिक हीट है। जब हम एनर्जी से रिलेटेड बात कर रहे हैं, टेम्परेचर से रिलेटेड बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे अपने पास स्पेसिफिक हीट आएगी एट कांस्टेंट वॉल्यूम इंटू में T plus lambda D T by में D Y. Similarly, total thermal energy carried by all the molecules crossing the layer AB upward per unit area per unit time, तो हमारे पास क्या हो जाएंगे वो M N by six C bar C V. यहाँ पे ई एफ के लिए क्या हो जाएगा, ये किसके लिए था, ये सी डी के लिए है और ये किसके लिए है, ये ई एफ के लिए है। तो यहाँ पे temperature T minus lambda D T by D Y, ठीक है। अब ये आ गया हमारे पास। अब हमें net transfer of thermal energy निकालना है कि नेट ट्रांसफर कितना हुआ है Thermal energy का, ठीक है। तो क्या है हमारे पास, net transfer of thermal energy across layer A B per unit area per unit time is equal to net transfer of energy को मैं ई से डिनोट कर रही हूँ। अब हायर ट्रांसफर ऑफ एनर्जी से लोअर ट्रांसफर ऑफ एनर्जी को मैं माइनस कर दूंगी तो लो नेट ट्रांसफर आ जाएगा मेरे पास, ठीक है। M into N C bar by six into में C V T plus lambda D T by D Y minus का M N C bar by six C V T minus lambda D T by में डी वाई, ठीक है। तो यहाँ पे M N C bar by six into में सी वी, ये कौन दोनों में कॉमन है तो इसको मैं बाहर ले लूँ, ठीक है। वही मैं इन दोनों को लिखूंगी तो टी से टी मेरा कैंसिल आ जाएगा, two lambda D T by में डी वाई आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं टू से सिक्स को कैंसिल आउट करूँगी तो थ्री आ जाएगा, तो ई कितना आ गया one by three. M N को मैं क्या पुट कर दूँ, रो पुट कर दूँ, C bar C V lambda D T by में डी वाई, इसको मैं इक्वेशन नंबर ए बोल दे रही हूँ, ठीक है। हम पीछे फाइंड आउट करके आए थे कि जो ई है वो is equal to K A D T by में डी वाई है, ठीक है। अब फॉर यूनिट एरिया के लिए ए की वैल्यू मैं वन पुट करूंगी तो ई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, के डी टी बाई में डी वाई। अब ए और बी को मैं कंपेयर करूंगी तो मेरे पास क्या मिलेगा, K D T is equal to one by three rho C C V lambda D T by में D Y, D T by D Y एक दूसरे से कैंसिल आउट। यहाँ से के की वैल्यू किसके इक्वल आ गई, one by three rho C bar C V into में लैम्डा। ये इक्वेशन नंबर सी हो गई हमारे अपने पास। यही हमें फाइंड आउट करना था क्या, कोफिशिएंट ऑफ Thermal conductivity, वो हमें निकाल लिया। अब हम इसको टेम्परेचर के टर्म में और पढ़ेंगे। देखो भाई <coughs> सॉरी, के जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है सी बार के। सी बार की वैल्यू होती है root of eight K T by M, ठीक है। तो यहाँ पे सी बार किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, रूट टी के।
सी बार किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, रूट टी के, दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे सी बार इसके प्रोपोर्शनल है, के को मैं क्या बोल सकती हूँ, directly proportional of root T नहीं बोल सकती, ठीक है, वही मैं बोल सकती हूँ। यहाँ से क्या है, आ, ये इस इक्वेशन से अपने पास ये क्या हो गया यार, सी बार जो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वन बाई रूट एम के, तो इसी तरह के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा वन बाई रूट एम के, ठीक है। तो के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है रूट टी के, रूट टी, टी यहाँ पे एब्सोल्यूट टेम्परेचर है जिसपे सारी कहानी अभी पढ़ के आए हैं, और के is inversely proportional है रूट एम के, M is the mass of each molecules, ठीक है। तो भाई इतना आपको इसमें करना है, हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तीनों में से एक ज़रूर आता है, transport of mass, transport of momentum, transport of energy, ठीक है। अ, तो ये किस नाम से और आ सकते हैं, ट्रांसपोर्ट ऑफ energy वाला, Thermal conductivity से रिलेटेड आ सकता है, ट्रांसपोर्ट ऑफ मास वाला डिफ्यूजन ऑफ अ गैस से रिलेटेड आ सकता है, ट्रांसपोर्ट ऑफ मोमेंटम वाला विस्कोसिटी ऑफ अ गैस से रिलेटेड आ सकता है, ठीक है। तो ये आपको हर फॉर्म में पता होने चाहिए। अ, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है इसमें जितने रिलेटेड पॉइंट्स बनते थे सभी आपको समझा पाऊँ। अगर फिर भी कुछ आपको नहीं समझ आया तो आप मेरे से पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम आपको आए तो आप मेरे से कंसर्न कर सकते हो, ठीक है भाई। उसके लिए लेकिन पढ़ना पड़ेगा, बिना पढ़े तो किसी को भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आ, आप पढ़ोगे तो श्योरली आपके दिमाग में कोई तो डाउट होंगे ही, तो आप मेरे से कंसर्न कर सकते हो। आ, और समझ आ जाए तो अच्छी बात है, नहीं समझ आए एक बार और वीडियो को देख लेना, नहीं तो मेरे से पूछ लेना। ऑल the very best, पढ़ते रहिए, thank you.